हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. दोस्तों, अगर आप अच्छे कीन ट्रैवलर हो या फिर ग्लोब को अच्छे से समझते हो तो एक ऐसी कंट्री है जिसने मेरे ख्याल से अर्ली एटीन सेंचुरी में भी कोई वॉर या कोई लड़ाई या बैटल में हिस्सा नहीं लिया है और उसके देश से काफ़ी ज़्यादा नोबल प्राइजेस भी निकले हैं। वो बड़ा ही शांत काम देश कहलाया जाता है। मैं स्वीडन की बात कर रहा हूँ, लेकिन स्वीडन को हिला के रख दिया था जब एक उनके प्राइम मिनिस्टर का असैसिनेशन हो गया था। जी हाँ, इतना डेयरिंग स्टेप, और उसको सॉल्व करने के लिए मतलब जब तो जहद ही लग गई। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि करीबन पच्चीस तीस साल लग गए उसको सॉल्व करने के लिए। और इसी के ऊपर एक सीरीज बेस्ड है जो netflix के ऊपर आई है और हिंदी के अंदर भी आई है। इसका नाम है the unlikely murderer और एक काफ़ी अच्छी इन्वेस्टिगेशन मैं बोलूँगा सीरीज़ है। स्लो तो चलती है लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा माइंड ट्विस्टेड है, माइंड ब्लॉक बॉगलिंग है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपको यहाँ पर एक्सप्लोर करनी होती हैं कि कभी आपको कोई मर्डर लगता है, कभी कोई और लगता है, कभी कोई और सस्पेक्ट आ जाता है और बहुत स्लोली स्लोली चलती है। तो आपको ऐसा लगता है कि जो इस रियल लाइफ इंसिडेंट को जो ड्रामेटाइज किया गया है और जैसे जैसे एविडेंसेस आती जाती हैं, आपको ऐसा लगता है कि आप उस गहराइयों में ही चले गए हो। विजुअली तो देखो बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल है ही है, क्योंकि जिस तरीके से उसको शूट किया गया है गलियों गलियों में और स्कैंडिनेवियन की जो गलियां हैं वहाँ पर आप जब देखते हो तो आप बिल्कुल उसी जोन के अंदर ही चले जाते हो, तो काफ़ी प्रेशर सा बिल्डअप हो जाता है। थोड़ा सा आपको ना थामा थामा करके देखना होता है, क्योंकि अगर आप पेशेंटली इसको नहीं देखोगे तो you will lose track. और सेकेंडली क्योंकि बहुत ज़्यादा स्लो और हर वर्ड का कुछ ना कुछ मतलब होता है जो धीरे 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 स्टिच होके जो फाइनल सस्पेक्ट होता है उसके ऊपर कुछ कंक्लूजन आता है। अब यहाँ पर मुद्दे की बात यह है कि जब गोली चली और वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं ओलाफ पाल्मा, और उनकी जो डेथ हुई, उनकी वाइफ भी इंजर्ड हुई, उस टाइम पे उनके पास कोई बॉडीगार्ड भी नहीं था। बट जिस आदमी ने सबसे पहले देखा, अब वो आदमी का नाम था स्टिग। अब ये स्टिग आदमी ने ही क्या मर्डर किया था, क्या वो उसकी हेल्प करने की कोशिश कर रहा था, ये सारा मुद्दा आपको उसी की तरफ लेके जाएगा, आपको यही एक्सप्लोर किया करना होता है। बट जिस तरीके से जो नरेटिव रखा गया है वो स्टिग के इन एंड अराउंड रखा गया, क्योंकि बाकी तो सब लोग गुजर गए और जो पॉलिटिकल प्रेशर बिल्डअप होता है आपको वो दिखता है और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन दिखती है। क्योंकि जब हाई प्रोफाइल केस होता है एक पीएम की असैसिनेशन का, तो प्रेशर फ्रॉम the authorities भी बहुत ज़्यादा होता है, but law and order has to be kept intact. ये हमारी कंट्री की तरह नहीं है कि कल देवा की अदालत लगी और क्रूशल केस है तो बस दो दिन के अंदर ही सॉल्व हो गया। बट यहाँ पर लोगों ने टाइम लगाया, किसी भी इनोसेंट को बिहाइंड the bars नहीं डाल सकते थे, तो बहुत ज़्यादा इंटरव्यूज़ हुए, दस हज़ार इंटरव्यू हुए लगभग लगभग। जी हाँ, आप सभी सही सुन रहे हो। कई सारी दो सौ के आसपास गन्स को इन्वेस्टिगेट किया गया कि उससे फायरिंग तो नहीं हुई है। बहुत कुछ होता है इसके अंदर, तो जिनको इस केस के बारे में नहीं पता है, मैं ज़्यादा बताना नहीं चाहता हूँ, बट ये काफ़ी स्लो पेस से चलती है और काफ़ी दिमाग पे घर कर देती है। और एंड में आप फिर भी सट्टे में रह जाते हो कि जो ये कंक्लूजन हुआ, ये राइटफुल कंक्लूजन हुआ कि सिर्फ सर्कमस्टेंशियल एविडेंस की वजह से ही कोई कंक्लूजन निकाल दिया गया है। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और जिस तरीके से ये जो स्टिक का रोल है, uh, इनका नाम है रॉबर्ट गुस्ताफसन, और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से निभाया है कि He shown fighting spirit, he is old, तो वो जो डर होता है कि मैं बिहाइंड the bar चला जाऊंगा, मेरे पे गलत इल्ज़ाम लगाया जा रहा है जा रहा है वो भी आपको दिखेगा, उदास दिखेगा, तो आप you will start feeling for the character. और बाकी सब का भी काम अच्छा है, बट काफ़ी ज़्यादा गहराई वाली सीरीज़ है जो आ, मतलब आपको ना बिल्कुल बांध के रख देती है। मुझे ऐसी स्लो सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आती हैं, स्पेसिफिकली अगर वो यूरोप यूरोपियन साइड की हो, क्योंकि उनका जो कैमरा वर्क है, जिस तरीके से हर सीन की वो डिटेलिंग के अंदर जाते हैं, आपको ऐसा लगता है कि आप उसी जगह पे ट्रांसपोज हो गए हो। और ये स्कैंडिनेवियन जो सीरीज़ होती हैं जितनी भी हैं, और netflix पे सबसे ज़्यादा हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ये लोग उसको डिपिक्ट करते हैं, इमोशंस को भी, कैरेक्टराइजेशन को भी, और जो नेचुरल ब्यूटी वो दिखाते हैं, वो ज़्यादातर सेट्स नहीं लगाते हैं। वो उनकी स्काउटिंग, उनकी recce of various locations is very very strong. Characters भी जो ओरिजिनल कैरेक्टर्स हैं जिनके ऊपर अगर मान लो ये बेस्ड है, शक्लें भी बहुत हद तक मिलती हैं, तो कास्टिंग बहुत अच्छी हुई है, म्यूज़िक ठीक ठीक है, इम्पैक्टफुल है, जो ग्लूमी एटमॉस्फेयर होना चाहिए वैसे ही ग्लूमी है, जो आपको थिंकिंग के अंदर लेके चला जाता है। It assist you into thinking and getting into that mood so to say. तो मेरा Movie Shuvie स्कोर दोस्तों इसके लिए रहेगा, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, बट आप इसको इसके अंदर आपको मतलब धीरे धीरे टाइम देना पड़ता है, हर शब्द का मतलब होता है, तो आपको ध्यान से सुनना होता है हर एक डायलॉग। हिंदी में भी है तो आपकी मातृभाषा में है, तो उसमें घबराने की कोई बात नहीं है। चलो फिर मिलते हैं एक और Review एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel.